हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं वोकैब फ्रॉम Sp bakshi और फ्रेंड्स इसी सीरीज में आज हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे वर्ड्स 221 टू 230। तो फ्रेंड्स एक एक वर्ड बड़ा इंटरेस्टिंग वे में आपको समझाया गया है और बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए लेट्स स्टार्ट। देखिए जो पहला वर्ड है वो है friends egregious, E G R E G I O U S. Spelling देखें इग्रीजियस। क्लियर फ्रेंड्स, इग्रीजियस। और वर्ड की नेचर की अगर बात करें तो वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और जिसका मतलब होता है घोर या प्रबल या कट्टर। घोर, प्रबल या कट्टर, यानी आप कह सकते हैं English में अगर सिनोनिम्स की बात करें तो एक वर्ड मिलता है फ्रेंड्स पोटेंट। पोटेंट क्या होता है? पोटेंट से पोटेंसी आता है, शक्तिशाली होता है पोटेंट, और पोटेंसी शक्ति को कहते हैं हम। और डोमिनेंट मिलता है एक पोटेंट, डोमिनेंट। स्पेलिंग देखें फ्रेंड्स डोमिनेंट की, D O M I N A N T. एक स्टर्डी मिल जाता है friends, S T U R D Y, sturdy. Sturdy भी प्रबल के लिए, स्ट्रॉन्ग के लिए मिलता है। और ब्लेटेंट मिलता है friends, blatant, B L A T A N T, blatant. Blatant crime, कोई कट्टर, यानी किसी कट्टर क्राइम को ब्लेटेंट कहा जाता है। या वायलेंट हो सकता है फ्रेंड्स। तो वर्ड्स मिले आपको, क्या मिले? Potent, dominant, sturdy, blatant, violent. और अगर यूज़ की बात करें तब आप कह सकते हैं इग्रीजियस क्रिमिनल, क्योंकि चूंकि क्रिमिनल की बात हो रही है, चूंकि एडजेक्टिव है, तो आप इग्रीजियस क्रिमिनल आप कहें तो आप कह सकते हैं क्या, कोई कट्टर और अपराधी। क्लियर फ्रेंड्स। या इग्रीजियस लाई भी कह सकते हैं आप। कोई आपको लग रहा है बिल्कुल किसी ने घोर झूठ बोल दिया, तब आप कह सकते बड़ा झूठ बोल दिया, तब आप कह सकते हैं इग्रीजियस लाई, इग्रीजियस लाई। बात क्लियर फ्रेंड्स। तो इग्रीजियस क्या हुआ? घोर, प्रबल या कट्टर। और आप potent, dominant, sturdy, blatant, violent, तो इग्रीजियस क्रिमिनल या इग्रीजियस लाई के रूप में आप इसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड आता है friends exodus, E X O D U S.
और एक्सोडस कहते हैं फ्रेंड्स पलायन को। क्या? पलायन। और वर्ड की नेचर की बात करें तो ये होता है नाउन। और पलायन क्या होता है फ्रेंड्स? बड़ी ही मात्रा में, बड़ी मात्रा में कोई जगह छोड़ के, एक जगह छोड़ के दूसरी जगह को चले जाना, वो एक्सोडस कहलाता है, जिसको आप पलायन कहते हैं या निर्गमन कह सकते हैं आप, निर्गमन या पलायन। क्लियर फ्रेंड्स? और इस पलायन की बात करें तो इस एक्सोडस के बाद जो जनरली प्रपोजिशन आता है वो आता है फ्रेंड्स फ्रॉम, एक्सोडस फ्रॉम, यानी कहीं से पलायन करना। और इसके लिए आप एक सिनोनिम बड़ा प्यारा यूज करते हैं, वो होता है friends evacuation, E V A C A T I O N, evacuation. Evacuation क्या होता है? Evacuation, evacuation, just a minute friends, eva C U A, evacuation. Clear friends? Spelling ये देखें, E V A C U A T A, evacuate करना यानी कोई चीज़ खाली कर देना कहीं से। जनरली कहीं आर्मी का अटैक होने वाला होता है या अक्सर बॉर्डर पे जब पाकिस्तानी जो चौकियां हैं वो हमला करने वाली होती हैं तब इवाकुएट कर देते हैं, पूरी बस्ती को खाली करा दिया जाता है। उस सेंस में ये वर्ड यूज़ होता है इवाक्यूएशन। Clear friends? और अगर सिनोनिम की बात करें तो इसी के साथ साथ निर्गमन की बात है, पलायन की बात है, तो एक सिनोनिम आपको एग्जिट मिल जाता है। बड़ा कॉमन वर्ड है एग्जिट, जो बाहर निकलने के सेंस में यूज़ होता है। और फ्रेंड्स एक वर्ड और आता है बड़ा प्यारा सा, egress, E G R E double S, egress, exit और इवाक्यूएशन। बात क्लियर फ्रेंड्स? यानी departure in a large scale, बड़े स्केल पर कहीं डिपार्चर होता है उसको हम कहते हैं एक्सोडस। क्लियर फ्रेंड्स? और पलायन, और पलायन की अगर एक्सोडस की बात आती है तो हम एक प्यारा सा एग्जाम्पल हमें याद आता है कि the exodus of the Hindus, हिंदुओं का पलायन कहाँ से हुआ था? फ्रॉम कश्मीर वैली, कश्मीर वैली से हिंदुओं का पलायन। और वो क्या है, कैसी घटना थी? वॉज एक वर्ड और हमें मिल गया deplo deplorable. Clear friends, the exodus of the Hindus from Kashmir valley was deplo deplorable. Clear, यानी जो हिंदुओं का पलायन हुआ था कश्मीर वैली से वो कैसी है, डिप्लोरेबल कहते हैं एक निंदनीय घटना थी। क्लियर। और देखिए जो एक्सोडस की अगर नेचर की इसकी ओरिजिन की बात करें तो इसमें एक प्रीफिक्स मिलता है एक्स, और एक्स का मतलब होता है आउट, और दूसरा मिलता है होडोस, H O D O S, hodos. Hodos कहते हैं वे, वे रास्ता, रास्ते से बाहर। क्लियर फ्रेंड्स, तो वहाँ से ओरिजिन है इसकी, यानी आप कह सकते हैं इसको सिंपल वे में पलायन। चलिए नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास errand, E double R A N D, errand. और एरेंड की बात करें, वर्ड की नेचर है फ्रेंड्स नाउन, और इसको आप कह सकते हैं सौंपा हुआ। क्लियर, कोई काम सौंप दिया जाता है तो सौंपा हुआ काम। क्लियर फ्रेंड्स, सौंपा हुआ काम कह सकते हैं, या कह सकते हैं आप दूत कार्य। और दूत कार्य से रेफरेंस होता है जब किसी के बदले में कोई काम किया जाता है तो वहां आप इस वर्ड को एरंड को यूज करते हैं, किसी के बदले में कोई काम किया जाता है। और अगर यूज की बात, सिनोनिम की बात करें तो आप कह सकते हैं जैसे मैसेज है, रिपोर्ट है, न्यूज़ है, मैसेज, रिपोर्ट, न्यूज़। और एक और बड़ा प्यारा न्यूज़ से वर्ड याद आया, tidings, T I D I N G S, T I D I N G S, tidings. Tidings भी न्यूज़ का ही सिनोनिम होता है, टाइडिंग्स। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए अब इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। Her boss sent her on an errand, कि उसके बॉस ने उसको एक एरंड पर भेज दिया। एरंड पर भेज दिया, इसका मतलब क्या था, बॉस को जाना था लेकिन बॉस ने आ, अपनी जगह किसी दूसरे को भेज दिया, यानी दूत कार्य है। क्लियर फ्रेंड्स, और इसका एक बड़ा सिंपल सा हम यूज़ कर सकते हैं एरंड का, आ, जैसे हम कह सकते हैं एरंड बॉय। अब एरंड बॉय क्या होते हैं, अक्सर आपको देख आपने देखा होगा, जिसके लिए एक कॉमन वर्ड यूज़ करते हैं हम, डिलीवरी बॉय। और डिलीवरी बॉय कौन होते हैं, जो सामान की अक्सर डिलीवरी करते हैं। हम कभी डोमिनोज़ का पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं तो क्या होता है, एक डिलीवरी मैन उसको लेके हमारे घर आता है, डिलीवरी बॉय लेकर आता है। तो वो डिलीवरी बॉय क्या कहलाता है, उसको आप कहते हैं एरंड बॉय। क्लियर, यानी जो डिलीवरी बॉय है उसको आप क्या कहें, एरंड बॉय।
बात क्लियर फ्रेंड्स? तो तीनों word clear, egregious, exodus and errant. ये एडजेक्टिव है, ये बाद के दोनों वर्ड नाउन है। एक्सोडस पलायन होता है, एरेंट होता है सौंपा हुआ कार्य या दूत कार्य, और इग्रीजियस की बात करें तो घोर, प्रबल या कट्टर। आई होप तीनों वर्ड्स क्लियर हैं। तो चलिए नोट करेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब एरेंट की बात हो रही है तो इसी का एक होमोफोन आपको मिल जाता है और वो है friends errant, E double R A N T, errant, errant. और इस एरेंट की बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और जिसका मतलब होता है पथभ्रष्ट या गुमराह, पथभ्रष्ट या गुमराह। क्लियर फ्रेंड्स? तो पथभ्रष्ट या गुमराह बड़ा कॉमन वर्ड है। पथभ्रष्ट जो सही रास्ते पे ना हो, जो अपना रास्ता भटक गया हो, उसको आप कहते हो पथभ्रष्ट या गुमराह, उसको हम कहते हैं। और English में वहाँ हम वर्ड यूज़ करते हैं एरेंट। वर्ड एडजेक्टिव है और अगर सिनोनिम की बात करें तो आप कह सकते हैं वॉन्डरिंग या डाइवर्जेंट। वांडर बड़ा कॉमन वर्ड है फ्रेंड्स, तो वांडर से आप वांडरिंग कह सकते हैं। क्लियर? और डाइवर्जेंट भी हो सकता है, D I V E R G E N T, divergent. एक वर्ड और आता है फ्रेंड्स अनकॉमनली, और वो होता है फ्रेंड्स स्ट्रगली। स्ट्रगली, स्ट्रगली भी क्या होता है फ्रेंड्स? एरेंट को हम स्ट्रगली कहते हैं। और इसी के साथ साथ एक अनकॉमन वर्ड और आपको मिल जाता है rover, R O V E R, rover. Rover भी इसी सेंस में हम यूज करते हैं, R O V E R, rover. और अगर यूज़ करना हो वर्ड का तो सिंपल सा एक आप यूज़ कर सकते हैं, आप कह सकते हैं एन एरेंट स्टूडेंट। एक ऐसा स्टूडेंट जो क्या है, जो पथभ्रष्ट हो गया है, एन एरेंट स्टूडेंट। क्लियर? यानी एक पथभ्रष्ट जो शिक-, शिक्षार्थी है, स्टूडेंट है, वो आप कह सकते हैं। और नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स इरोनियस। इरोनियस की अगर बात करें, E double R O N E O U S. पहले तो स्पेलिंग देख लें, E double R O N E O U S, erroneous. और इरोनियस से आपको याद आता होगा एरर, एरर से मिलके बना है वर्ड इरोनियस। और वर्ड की इस वर्ड की नेचर की बात करें तो वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और इरोनियस का मतलब होता है फ्रेंड्स मिस्टेकन, यानी गलत या अशुद्ध, अशुद्ध या गलत, यानी मिस्टेकन आप कह सकते हैं, रॉन्ग कह सकते हैं, मिस्टेकन, रॉन्ग हो सकता है। अच्छा, फिर एक फॉल्ट से फॉल्टी भी हो सकता है, फॉल्टी या इनकरेक्ट आप कह सकते हैं, फॉल्टी इनकरेक्ट भी इसी सेंस में यूज होता है फ्रेंड्स। और इनकरेक्ट की बात है तो इनएक्यूरेट भी आप यूज कर सकते हैं, इनएक्यूरेट यानी मिस्टेकन, रॉन्ग, फॉल्टी, इनकरेक्ट और इनएक्यूरेट, यानी अशुद्ध या गलत, या एक वर्ड और आता है इसके लिए भ्रांतिपूर्ण। क्लियर फ्रेंड्स? यानी यूज की बात करें तो आप कह सकते हैं इरोनियस कंक्लूजन, यानी गलत निष्कर्ष। कोई निष्कर्ष है आपको लग रहा है वो गलत निकला है, तब आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, गलत निष्कर्ष। क्लियर फ्रेंड्स? यानी इरोनियस और कंक्लूजन। तो दो वर्ड और मिले आपको यहाँ, एरेंट और इरोनियस। एरेंट होता है पथभ्रष्ट या घुम गुमराह, यानी रोवर, स्ट्रगली और डाइवर्जेंट और वॉन्डरिंग, एंड एरेंट स्टूडेंट। और इरोनियस की बात करें तो मिस्टेकन, रॉन्ग, फॉल्टी, इनकरेक्ट या इनएक्यूरेट। वर्ड क्लियर हुए? चलिए नोट करेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड हमारे पास आता है और वो है friends envisage, E N V I S A G E, envisage. जरा प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देना, V I S A G E, visage. इसको हम कहते हैं विसाज नहीं कहते, कहा जाता है विजिज। और विजिज ये जो वर्ड है देखिए इन इनविजिज, तो इसमें सबसे पहले मैं बता दूं visage, V I S A G E, ये एक वर्ड होता है विजिज। इस विजिज का मतलब होता है FACE, चेहरा। क्लियर फ्रेंड्स, लिटरली इसको हम FACE कहते हैं, विजिज FACE के लिए यूज होता है। और अगर इनविजिज की बात करें तो वर्ड हमें देख के पता लग रहा है कि वर्ड क्या है, वर्ड हमारा नाउन होगा। और इस वर्ड की अगर हिंदी की बात करें तो आप कह सकते हैं इनविजिज का जो मतलब होता है वो होता है सामना करना, यानी FACE करना या परिकल्पना करना। दो मीनिंग निकलते हैं इसके, सामना करना या परिकल्पना करना। क्लियर फ्रेंड्स, और, अ, मीनिंग की बात करें, अ, हिंदी सिनो-, English सिनोनिम की बात करें तो आप कह सकते हैं फ्रंट, सामना करना, FACE कह सकते हैं, FACE, और FACE है, FACE है, फ्रंट है तो एक वर्ड कॉन्फ्रंट भी होता है, कॉन्फ्रंट भी सामना करने के सेंस में यूज कर होता है। और फिर इमेजिन भी आप कह सकते हैं, इमेजिन, कॉन्फ्रंट, फ्रंट और FACE. क्लियर, ये सारे वर्ड क्या बताते हैं, ये इनविजिज को बताते हैं, और जिसका मतलब होता है कोई परिकल्पना करना या सामना करना। और यूज की बात करें तो आप कह सकते हैं इट वॉज डिफिकल्ट, कि ये मुश्किल था। क्या मुश्किल था? To envisage the loss. Calculate की जगह हमने यूज कर दिया envisage. It was difficult to calculate the loss या it was difficult to envisage the loss. Clear, यानी जो लॉस था उसकी परिकल्पना करना, उसको सोचना क्या था, आ, मुश्किल था। बात क्लियर है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट वर्ड हम डिस्कस करते हैं इमांसिपेट। इमांसिपेट और इमेंसिपेट की बात करें, E M A N C I P A T, spelling देख लें इसकी, इमेंसिपेट। और ये जो वर्ड है ये वर्ब होता है, और इसका जो हि-, हिंदी होती है फ्रेंड्स इमेंसिपेट की, वो होती है मुक्त करना, मुक्त करना या बंधन तोड़ देना। क्लियर। और एक्चुअली, एक्चुअली ये जो मुक्त करना होता है, ये जो सामाजिक या कानूनी या राजनीतिक जो बंधन होते हैं उनसे बाहर आना, उनको तोड़ देना क्या कहलाता है, वो इमांसिपेट कहलाता है। क्लियर फ्रेंड्स। और आप इसके सिनोनिम की बात करें तो एक प्यारा सा वर्ड आपको मिल जाता है रेस्क्यू।
R E S C U E rescue. और लिबरेट हो सकता है L I B E R A T E. और फिर एक सेट फ्री भी इसी सेंस में यूज़ होता है, सेट फ्री, लिबरेट या रेस्क्यू। क्लियर फ्रेंड्स। और फिर एक वर्ड और आता है redemption, R E D E M P T I O N, redemption. तो ये सारे वर्ड्स इसके मुक्त करने के, लिबरेट के सेंस में यूज़ होते हैं, इमांसिपेट के सेंस में यूज़ होते हैं। Clear friends. चलिए इसके अगर यूज़ की बात करें तो हम यह आप कह सकते हैं इमेंसिपेट को कि राजा राम मोहन राय इमेंसिपेटेड सती कस्टम, कि जो एक सती प्रथा थी और उस सती प्रथा का जो अगर अंत किसी ने किया था उस सामाजिक बुराई का, तो वो किया था राजा राम मोहन राय ने। तो आप इस वर्ड को इस सेंस में आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं, इमांसिपेटेड, राजा राम मोहन राय इमांसिपेटेड सती कस्टम। बात क्लियर फ्रेंड्स। तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड हम डिस्कस करते हैं फ्लैग्रेंट। और फ्लैग्रेंट की बात करें तो फ्लैग्रेंट होता है adjective F L A G R A N T. Spelling देखें, आर ए एन टी होता है, ई एन टी नहीं होता फ्लैग्रेंट। यानी आप इसको कह सकते हैं घोर या निंदनीय। घोर या निंदनीय के लिए आप फ्लैग्रेंट का यूज़ करते हैं। और जैसे आप कह सकते हैं कानून का घोर उल्लंघन अगर कहीं हो रहा है वहाँ फ्लैग्रेंट वायलेशन ऑफ लॉ आप ये कह सकते हैं, फ्लैग्रेंट वायलेशन ऑफ लॉ। चलिए पहले उससे पहले सिनोनिम की हम बात कर लेते हैं। तो आप कह सकते हैं ईविल, रोग, ईविल, रोग। और फ्लेमेबल एक वर्ड यूज़ होता है, वो वो भी फ्लेग्रेंट के सेंस में यूज़ होता है, F L A double M A B L E, flammable. Clear friends. और censurable, C E N S U R A B L E, censurable भी इसी सेंस में यूज़ होता है, सेंस्यूर निंदा करने के सेंस में। तो फ्लेमेबल, और सेंसुरेबल, रोग और ईविल। ईविल हालांकि देखिए इस सेंस में यूज़ होता है, लेकिन इसकी नेचर डिफरेंट है, ये एडजेक्टिव है और ये वर्ड क्या है, ये नाउन है। तो हमें सिनोनिम में ये भी ध्यान रखना होता है कि अगर सिनोनिम है तो उनकी पार्ट्स ऑफ स्पीच भी सेम रहे। क्लियर फ्रेंड्स? तो फ्लैग्रेंट, अ, वायलेशन ऑफ लॉ, इसका हम यूज़ कर देते हैं, फ्लैग्रेंट वायलेशन ऑफ लॉ यानी कानून का घोर उल्लंघन। और इस फ्लैग्रेंट से एक वर्ड और मिल जाता है फ्रेंड्स, इसी से मिलता जुलता, और वो होता है कॉन्फ्लैग्रेशन। देखिए कॉन्फ्लैग्रेशन, और कॉन्फ्लैग्रेशन किसको कहते हैं हम, ये वर्ड यूज होता है अग्निकांड के लिए। कहीं, कहीं बड़े लेवल पे अगर आग लगती है तो वहाँ कॉन्फ्लैग्रेशन आप यूज करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है फिकल। और फिकल की अगर बात करें तो एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है तुच्छ या छोटा या परिवर्तनशील। जो अनस्टेबल होता है उसको आप फिकल कहते हैं। एडजेक्टिव है छोटा, तुच्छ और परिवर्तनशील। क्लियर फ्रेंड्स? सिनोनिम बहुत सारे आपके पास निकल जाते हैं, जैसे आप कह सकते हैं फिकल के लिए अनस्टेबल, अनस्टेबल, इम्पेशेंट भी आप यूज करते हैं, जो अधैर्यशील होता है वो परिवर्तनशील होता है। क्लियर फ्रेंड्स? एक प्यारा वर्ड मिलता है spry, S P R Y, spry. एक प्लेफुल भी इसी सेंस में आप यूज कर सकते हैं, प्लेफुल। तो प्लेफुल, स्प्राई, इम्पेशेंट और अनस्टेबल। क्लियर फ्रेंड्स? और अक्सर आप इस वर्ड को यूज करते हैं fickle minded people, fickle minded people यानी तुच्छ सोच वाले या छोटी सोच वाले लोग। Clear friends? Fickle minded people, तुच्छ या छोटी सोच वाले लोग। बात समझ में आ गई? कॉमन वर्ड है फिकल और अक्सर आपने यूज, अ, किया होगा, इसको सुना भी होगा फिकल। अच्छा, फिकल फ्रेंड भी आप कह सकते हैं। आपको लग रहा है कोई फिकल फ्रेंड, कोई ऐसा मित्र है जो कैसा है, जो छोटी सोच रखने वाला है, तो आप वहाँ इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं फिकल फ्रेंड। क्लियर। हालांकि जो फ्रेंड होते हैं वो हमारी नेचर जैसे होते हैं तो वो फिकल नहीं होते, लेकिन वर्ड यूज़ किया जा सकता है। तो दोनों वर्ड क्लियर हुए फ्रेंड्स, एक तो फिकल है और दूसरा है फ्लैग्रेंट। फ्लैग्रेंट होता है घोर या निंदनीय, और फिकल को कहते हैं आप छोटा, तुच्छ या परिवर्तनशील। चलिए एक वर्ड और बचा है, उसको भी डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए लास्ट वर्ड हम डिस्कस करते हैं फिलियल। और फिलियल क्या होता है फ्रेंड्स? फिलियल की बात करें, चलिए पहले लिख लेते हैं F I L I A L, filial. और वर्ड की नेचर की बात करें, वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और जिसको आप कहते हैं संतानीय कर्तव्य। फिलियल क्या होता है? संतानीय कर्तव्य, यानी जो माता पिता के लिए संतान का कर्तव्य होता है वो फिलियल ड्यूटीज होता है। क्लियर। और सिनोनिम की बात करें तो आप कह सकते हैं ड्यूटीफुल, डिवोटेड और लविंग। ड्यूटीफुल, डिवोटेड और लविंग, यानी फिलियल ड्यूटी। आप सिंपल सा वर्ड आप यूज कर सकते हैं filial duty, F I L I A L, filial duty, यानी हमारी जो ड्यूटीज़ हैं टू आर पेरेंट्स वो फिलियल ड्यूटीज़ होती है। आर फिलियल ड्यूटीज़, चलिए इसी को पूरा फ्रेज कर देते हैं टू आर पेरेंट्स। अब यहाँ से आपको ये वर्ड का मीनिंग बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, filial duty to our parents. जो फिलियल ड्यूटी है मीन संतानीय कर्तव्य है किसके प्रति? अपने पेरेंट्स के प्रति। बात क्लियर फ्रेंड्स वर्ड। तो ये टेन वर्ड्स हमने डिस्कस किए, ये टेन वर्ड्स हमने सिंप्लीफाई किए। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में आगे और टेन वर्ड्स को हम डिस्कस करेंगे। लेक्चर कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि सबको quality material free of cost मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.